हेलो एवरीवन, आप सबका Cook With Kitchen में स्वागत है। होली के त्यौहार पर गुजिया ना बने ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आखिर होली खेलने आए मेहमानों को भी तो इस स्वीट डिश का इंतज़ार रहता है। तो गुजिया कई तरह से बनाई जाती है, मावा भरी गुजिया, सूजी भरी गुजिया और मैदे से कुरकुरी बाहरी परत तैयार की जाती है। तो आज मैं भी आप लोगों के लिए मावे के साथ ड्राई फ्रूट्स मिलाकर इसकी फिलिंग तैयार की जाती है और इस वाली रेसिपी को आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, जो इस होली पर आप भी कुछ आसान से स्टेप को फॉलो करके इस गुजिया को बना सकते हैं। तो आपको इसमें दो तीन चीज़ें का ख्याल रखना पड़ेगा और हमारी गुजिया झटपट से बनकर तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड, यहाँ पे देखिए मैंने ले ली है लोहे की कढ़ाई और इसमें हम डालने हैं रिफाइंड। आप इसकी जगह घी का भी यूज कर सकते हैं और ऑयल का भी यूज कर सकते हैं। हमारा देखिए रिफाइंड अच्छे से गर्म हो चुका है और अब हम इसमें सूजी को भूनेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमें इसको धीरे धीरे चलाते हुए इसको अच्छे से कर लेना है मिक्स, क्योंकि हमारी गुजिया तभी स्वादिष्ट बनेगी जब हम अपने सूजी को बेहतर तरीके से इसको भुनेंगे। हमें इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है और अच्छे से हमें इसको भून लेना है। इसे हम चलाते रहेंगे, नहीं तो यह नीचे जलने लग जाएगी और ऊपर हमारी सूजी कच्ची रह जाएगी। तो आप इसे स्लो आंच पे ही इसको भुनें, ज़्यादा तेज़ आंच पे नहीं भूनना है हमें। और ये देखिए इसका काफ़ी कलर चेंज हो चुका है। ये देखिए कंटिन्यू चलाते रहना है हमें सूजी को, क्योंकि हमारी कढ़ाई है छोटी और सूजी हमने ज़्यादा ली है। तो यहाँ पे देखिए भूनते हुए हमारा सूजी का कलर कुछ इस तरीके से हो चुका है। आप देख सकते हैं हमारी सूजी भुन चुकी है। और अब हम इसी स्टेज पर अब हम अपने गैस को कर देते हैं ऑफ। इसको हम एक थाली या किसी प्लेट में निकाल लेते हैं, क्योंकि हमारी सूजी अभी देखिए बहुत ज़्यादा गर्म है। तो अब हम इसे निकाल ली है। देखिए हमने एक बड़ी सी थाली में इसको निकाल लिया है, क्योंकि यहाँ पे मैं बहुत सारी गुजिया बनाने वाली हूँ, तो इसीलिए देखिए मैंने एक बड़ी थाली से जितना मैंने इसको भून लिया है। ये देखिए पहले जब हमने ये सूजी डाली थी तो हमारी सूजी का कलर किस तरीके से था और भूनने के बाद देखिए हमारी सूजी का कलर ब्राउन हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए हमने सूजी को एक थाली में, बड़ी सी थाली में निकाल लिया है और इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इतनी हमारे सूजी ठंडा होती है, इतनी और इंग्रेडिएंट्स तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने मिक्सर जार लिया है।
और इसमें हम अब चीनी को ग्राइंड करेंगे। आप यहाँ पर चीनी का पाउडर भी यूज कर सकते हैं, पर मेरे पास चीनी का पाउडर ही नहीं है, तो यहाँ पे मैं इसीलिए चीनी को पीस कर इसका पाउडर बना लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है। इसका अच्छा सा बैटर हमने इसका पाउडर देखिए तैयार कर लिया है। और बाकी को भी हम इसी तरीके से पीस लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने डेढ़ किलो चीनी को पीस लिया है। यहाँ पे देखिए मैंने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, ये सौ सौ ग्राम लिए हैं मैंने, और इनकी अब कटिंग कर लेते हैं। आप चाहें इन्हें दो टुकड़ों में काट के डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक किशमिश के तीन टुकड़े किए हैं और बादाम को भी मैंने बारीक बारीक काट लेते हैं, क्योंकि गुजिया में इनके फ्लेवर जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं वो बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो इस तरीके से हमें सारे बादाम को काट लेना है। और दो मैंने सूखा नारियल लिया है, जिसे खोपा भी बोला जाता है, और इन सूखे नारियल को हम कद्दूकस कर लेते हैं। आप नारियल बुरादा भी यूज कर सकते हैं, या मेरी तरह घर पे पड़ा हुआ सूखा नारियल हो तो इस तरीके से आप इसको बुरादा बना सकते हैं। बहुत ही कम समय में ये बुरादा बनके तैयार हो जाता है। तो ये देखिए हमने इसका बुरादा बना लिया है। अब हम चलते हैं, हमारी सूजी भी ठंडी हो चुकी है और अब हम इसमें नारियल का बुरादा डाल देते हैं। ये देखिए हमने जो कद्दूकस किया है, और अपनी किशमिश बादाम डाल देते हैं। आप इसकी जगह और भी ड्राई फ्रूट्स यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको मिक्स कर लेते हैं। अभी यहाँ पे हमने चीनी का यूज नहीं किया है। तो यहाँ पे देखिए मैंने सारे ड्राई फ्रूट डाल के थोड़ा सा सूजी को अलग कर दिया है। और अब देखिए हम इसमें अपनी पिसी हुई चीनी को डालकर इसको भी हम कर लेते हैं मिक्स। हमें इसको एक तरफ से ही मिक्स करते हुए जाना है, क्योंकि हमारी थाली छोटी है और हमारा मटेरियल काफ़ी ज़्यादा है। इसे अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप किसी बड़े बर्तन में ही इसे मिक्स करें। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको मिक्स कर लिया है और अब लिया है मैदा। मैदा यहाँ पे देखिए मैंने डेढ़ किलो लिया है और इसमें मैंने दो चम्मच बड़ा घी और रिफाइंड को डाल के इसको अच्छे से मैश कर लिया है। और अब इसमें हम डालेंगे दूध। दूध यहाँ पे हमने गुनगुना लिया हुआ है और इसको डालने के बाद हम अब अपना डो तैयार कर लेते हैं मैदे का। अच्छे से हमने आटे को गूँथ लेना है।
ये देखिए हमने मैदे के आटे का डो अच्छे से टाइटली जिस तरीके से हम पूरी का बनाते हैं उसी तरीके से हमें टाइटली इसको बना गूँथ के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए ये है हमने आधा किलो लिया है, 500 ग्राम मावा लिया है। ये हमने फ्रिज में रखा हुआ था इसलिए थोड़ा सा हार्ड हो चुका है। तो अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये देखिए हमने इसको बारीक इस तरीके से तोड़ लेना है छोटे-छोटे टुकड़ों में, या आप इसे पहले से ही बाहर निकाल के रख दें तो ये अपने आप ही सॉफ्ट हो जाता है। बाज़ार के मावे कुछ इसी तरीके से होते हैं। आप मावे को घर पे भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक बड़ा बर्तन ले लिया है क्योंकि मिक्स करना है अभी हमें अपने मावे को। तो हम थोड़ा-थोड़ा इस तरीके से डालते हुए मावे को अब मिक्स करेंगे। जो भी कढ़ाई में बचा हुआ मावा है उसको भी हम थोड़े से सूजी डाल के उसको भी हम निकाल लेते हैं। और अब दोनों हथेलियों से इस तरीके से मैश करते हुए हम अपनी सूजी में सारे मावे को मिक्स करेंगे। इस तरीके से हमें हथेली पे दबाते हुए अपने सारे मावे को मिक्स करना है। आप इसे कंटिन्यू मिक्स करते रहेंगे तो आपका ये मावा इसमें एकदम मिक्स हो जाएगा और आपको पता ही नहीं चलेगा कि ये आपने इसमें मावा भी डाला है। तो देखिए हमने मिक्स करने के बाद देखिए हमारा इस तरीके से हो चुका है। और अब हम अपनी पूरी बना लेते हैं। सूजी के लिए हमें अच्छी सी रोटी बेल लेनी है जिस तरीके से हम पूरी बनाते हैं, क्योंकि ये आटा हमारा थोड़ा पूरी के तरीके से है, ज़्यादा हार्ड भी नहीं है ना ही ज़्यादा हमें सॉफ्ट गुना है। तो अब हम इसे बेल लेते हैं। ये देखिए आप चाहें तो इसी तरीके से सारी पूरियों को बेल लें, तब आप भरें। 8-10 पूरी बेल लें और उसके बाद भरें, फिर फ्राई करें। अगर आप एक साथ भर के और फिर फ्राई करेंगे तो ये ऊपर से परत सूखने लगेगी। तो यहाँ पे देखिए अब हमने ले लिया है गुजिया सांचा और इस पर थोड़ा सूखा आटा लगाकर इस तरीके से देखिए हमें गुजिया में अपनी सूजी को भरना है। और इस तरीके से अब हमें पूरा अच्छे से दबाते हुए और एक्स्ट्रा पार्ट को हमें निकाल के अलग कर देना है। ये देखिए तो हमारी देखिए कितनी सुंदर सी गुजिया बनके हो चुकी है तैयार।
आप इसे हाथों से भी बना सकते हैं। इसके डिज़ाइन का जो शेप है, जिस तरीके से हम मोमोज बनाते हैं उसी तरीके से आप इसमें डिज़ाइन दे सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको सांचे से ही बनाया है। देखिए काफ़ी सारी मैंने बना ली है और अब हम इसको फ्राई करेंगे। ये देखिए एक एक गुजिया कितनी अच्छे तरीके से, परफेक्ट तरीके से भर चुकी है। ये देखिए अब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये फटेगी बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि हमारा आटा भी पूरे अच्छे तरीके से हमने गूँथा हुआ था। तो आप मेरी तरीके से इस तरीके से काफ़ी सारी बना के भी फ्राई करें, या अगर आप अपने घर में किसी की सहायता लेकर भी इसे बना सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे रिफाइंड ही में ही हम इसको फ्राई करेंगे। तो ये कढ़ाई में देखिए हमने तेल या रिफाइंड हमने जो भी आपके पास हो वो डाल दें। मेरे पास रिफाइंड है तो मैं इसको रिफाइंड में फ्राई करूँगी। तो यहाँ पे देखिए गर्म हो चुका है और अब हमने इसमें अपनी गुजिया को देखिए इस तरीके से पलट दिया है। और ये देखिए दूसरे हम घानी को इस तरीके से डाल के आपको दिखा रहे हैं, क्योंकि मैंने जो पहले डाली थी वो मैंने आपको डालते हुए नहीं दिखाया है। तो इस तरीके से आपको डाल लेना है सारी गुजियों को। यहाँ पे देखिए मैंने आठ नौ पीस डाल दिए हैं, इस तरीके से गुजिया डाल दी है और हमें इसको मीडियम आंच पे ही इसको पलट देते हैं। ये देखिए बहुत ही आसानी से हमारी गुजिया पलट जाती है। हमें इसे ऊपर नीचे दोनों साइड से इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। इसे आप मीडियम आंच पे ही फ्राई करें। अगर आप तेज़ आंच पे इसे फ्राई करेंगे तो ये हमारी गुजिया अंदर से कच्ची रह जाएगी और ये अच्छी नहीं लगेगी खाने में। तो यहाँ पे देखिए अब हम इसको पूरा ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। आप चाहे इसे कम कम भी फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारी गुजिया हो चुकी है और अब हम इसको निकाल लेते हैं। ये देखिए इस तरीके से हम अपनी सारी गुजियों को फ्राई कर लेंगे। अब बाकी गुजियों को भी इस तरीके से फ्राई कर लें। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए, ये देखिए छः सात किलो हमने इतनी फ्राई कर ली है, क्योंकि होली का त्यौहार ऐसा होता है कि इस पे हमारे मेहमान आते हैं तो आस पड़ोस में भी बांटा जाता है, तो इसलिए।